नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। UP BEd entrance exam 2022 अगर आपने दिया है तो आपका रिजल्ट आ ही गया होगा और आपने I hope result देख ही लिया होगा, ये मैं आशा करता हूँ। ठीक है, रिजल्ट आपका आ गया है और आपने रिजल्ट देख लिया होगा और आपने अपनी रैंक भी देख ली होगी। ठीक है, और अब बच्चे वेट कर रहे हैं Counselling का, ठीक है, कि आपकी Counselling कब से होगी। देखो, जो आज की New Update निकल के आई है वो सीधा सीधा ये बता रही है आपको कि लेट होगी अब आपकी Counselling. ठीक है, Counselling जो है आपकी जो कि 10 अगस्त से होनी थी, सभी को पता है 10 अगस्त के बाद जस्ट आपकी Counselling स्टार्ट होनी थी, लेकिन जो अब आपकी Counselling है वो अब आपकी लेट हो सकती है। रीज़न वाई आज इस वीडियो में हम बात करेंगे पूरी अपडेट की कि क्यों आपकी Counselling लेट हो सकती है। ठीक है, तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आते रहे। कोई भी important video UP BEd entrance exam 2022 से रिलेटेड आपकी बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं New Update की। New Update की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं फाइनल ईयर के परिणाम के बाद शुरू होगी बीएड Counselling. तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फाइनल ईयर के जो भी बच्चे हैं, काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि सर हमारा फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया है अभी तक। ठीक है, ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया है अभी बहुत सी यूनिवर्सिटी का। तो रोहिल, रोहिलखंड यूनिवर्सिटी जो है आपकी वो यही कह रही है, एमजेपी वाले जो आपकी यूनिवर्सिटी है वो यही कह रही है कि जब तक सभी यूनिवर्सिटी का, जब तक सभी यूनिवर्सिटी का फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक हम Counselling स्टार्ट नहीं करेंगे, क्योंकि क्या है कि उसमें Counselling में आपका फाइनल ईयर के रिजल्ट की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, तो यहाँ पर यही कह रही है आपकी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी। रोहिलखंड विश्वविद्यालय की ओर से संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा की Counselling की प्रक्रिया टल सकती है। विश्वविद्यालय के मुताबिक प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों के फाइनल ईयर के परिणाम जारी होने के बाद ही Counselling शुरू की जाएगी। देखो, साफ-साफ यहाँ पर बता दिया है एमजेपीआरयू ने कि जब तक सभी विश्वविद्यालय यानी कि जब तक सभी यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक हम Counselling को स्टार्ट नहीं करेंगे। तो यही कारण है कि आपकी जो Counselling है वो लेट हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर देखो सीसीएस यूनिवर्सिटी के जो फाइनल ईयर के कॉलेज है वो बहुत ज़्यादा पंगा कर रहे हैं, वो प्रैक्टिकल के मार्क्स नहीं भेज रहे हैं यूनिवर्सिटी को बच्चों के। तो क्या है कि सीसीएस यूनिवर्सिटी भी कह रही है बार बार कॉलेज को कि प्रैक्टिकल के मार्क्स भेजिए फटाफट से, जिससे कि वो फाइनल ईयर का रिजल्ट दे, दे सके, है ना। और जितनी जल्दी फाइनल ईयर का रिजल्ट सभी यूनिवर्सिटी अपने बच्चों को प्रोवाइड करा देंगी तभी आपकी एमजेपी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी Counselling की प्रक्रिया आगे स्टार्ट करेगी। तो यही है कि लेट तो होगा Counselling का जो भी प्रोग्राम आपका रहता है। ठीक है, तो चैनल पे नए हैं तो चैनल पे बने रहिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपके पास UP BEd entrance exam 2022 से रिलेटेड जो भी मैं वीडियो अपडेट आपको दूं, आपकी वो बिल्कुल भी मिस नहीं होना चाहिए, ठीक है। अपना ध्यान रखिएगा। और जो भी आपकी रैंक है, रैंक देखो आपको कॉलेज की अगर मैं बात करूं, कॉलेज आपको कैसे लेना है, कॉलेज जो आपको मिलेगा वो आपको स्टेट रैंक से मिलेगा, ठीक है। कॉलेज जो मिलता है स्टेट रैंक के द्वारा ही आपको मिलता है। कैटेगरी रैंक देखने से कुछ नहीं होगा कि मेरी कैटेगरी रैंक, क्योंकि कैटेगरी रैंक काफ़ी कम होती है, उसको अगर आप देखेंगे उससे आप कंपेयर करेंगे कि हाँ इससे मुझे कॉलेज मिलेगा, बिल्कुल नहीं। स्टेट रैंक से ही आपको Counselling में बुलाया जाता है, ठीक है। फेज़ वाइज जो Counselling होती है आपकी वो स्टेट रैंक के अनुसार ही होती है, ठीक है। और स्टेट रैंक के अनुसार ही आपको कॉलेज प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं सरकारी कॉलेज की। सरकारी कॉलेज के लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब बच्चे को वो रहती है क्यूरियोसिटी। तो दस हज़ार से अगर बारह हज़ार के बीच में आपकी रैंक आ रही है, दस हज़ार से लेके बारह हज़ार के बीच में अगर आपकी रैंक आ रही है तो आपको सरकारी कॉलेज मिल सकता है, बाकी तो नहीं मिल सकता, फिर आपको प्राइवेट कॉलेज ही आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। सोशल मीडिया पे मैं देख रहा हूँ, सोशल मीडिया पे मैं देख रहा हूँ बच्चे इतने ज़्यादा पोस्ट कर रहे हैं, फेसबुक आपके ले लो, है ना, या कोई भी, वहाँ पर बच्चे मतलब छः हज़ार मेरी रैंक है, कैसी कैसी पोस्ट कर रहे हैं, मतलब शो ऑफ देखो बच्चों का, शो ऑफ देखो बच्चों का। जब मैं बता चुका हूँ कि अगर दस हज़ार से लेकर बारह हज़ार के बीच में है तो सीधी सी बात है आपको सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। लेकिन शो ऑफ देखो बच्चों का सोशल मीडिया पे जो कर रहे हैं कि सर मेरी मतलब हमारी रैंक छः हज़ार है, क्या हमें सरकारी कॉलेज मिलेगा? अरे भाई बिल्कुल मिल जाएगा, जब तुम्हारी दस हज़ार के अंडर में रैंक आ रही है तो सीधी सी बात है कि आपको सरकारी कॉलेज मिल ही जाएगा, क्योंकि सरकारी सीटें जो टोटल हैं वो दस हज़ार है, ठीक है। सरकारी सीटें जो है टोटल दस हज़ार है और जब छः हज़ार रैंक है तो सीधी सी बात है मिल ही जाएगा। यानी कि बच्चों का ये सिर्फ क्या है, ये सिर्फ शो ऑफ है, है ना, मतलब वहाँ पर पोस्ट करनी है और बस दिखाना है कि हाँ मेरी रैंक अच्छी है, बस यही है, सीधी सीधी सी बात यही है। क्योंकि जब आपको पता है कि आपके छः हज़ार रैंक है तो आप चुपचाप बैठिए और जब Counselling होगी तो वहाँ पर Counselling फेज़ वन की अटेंड करिएगा, ठीक है ना। लेकिन और भी हाँ मेरी छः हज़ार है, मेरी सात हज़ार है, मेरी पाँच हज़ार है, तो ऐसे ऐसे ये शो ऑफ करना बंद करिएगा, क्योंकि ये देखो एंट्रेंस एग्जाम में आपने रैंक पाई है, ठीक है, कह सकते हैं हाँ चलो अच्छी रैंक है, ठीक रैंक है, एंट्रेंस एग्जाम में रैंक पाई है तो सीधी सी बात है इससे आपका बीएड में एडमिशन होगा, ना कि आपको नौकरी मिलेगी, ठीक है। इससे आपका बीएड में एडमिशन होगा, ना कि आपको नौकरी मिलेगी। तो आगे जाके जब नौकरी की फाइट करेंगे ना तब बताइएगा कि हाँ मैंने नौकरी पा ली है और मैं सरकारी कॉलेज से था, तो क्योंकि मैटर नहीं करता कि आप गवर्नमेंट कॉलेज से बीएड कर रहे हैं या फिर प्राइवेट कॉलेज से बीएड कर रहे हैं, ये चीज़ बिल्कुल भी मैटर नहीं करती, ठीक है। जो आगे पढ़ेगा बीएड के बाद और जो नौकरी लेगा झंडा उसका ही ऊपर होगा, ठीक है ना, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो शो ऑफ करना बंद करिएगा, जितने भी दस हज़ार से नीचे अंडर, जिसके भी दस हज़ार के अंडर में रैंक आ रही है, मैं उनको यही कहूँगा शो ऑफ करना बंद करेगा, आपको हंड्रेड परसेंट सरकारी कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है, अगर आप अच्छे से Counselling को अटेंड करते हैं, ठीक है। तो चलिए अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहेगा, खुश रहेगा। नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम ग्रुप में काफ़ी सारे BEd entrance exam वाले बच्चे हमारे जुड़ चुके हैं, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो काफ़ी सारे बच्चे वहाँ पर ज्वाइन हो चुके हैं Teacher's Solution के ग्रुप में, तो आप भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे कि आपको आने वाली Counselling में एक दूसरे की हेल्प आप कर पाए, ठीक है। जितने भी डॉक्यूमेंट आपके रहते हैं Counselling के टाइम पे वो सारे मैं भी आपको बता दूंगा। तो चलिए अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहेगा। नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद।